कि हैं एक हैलो फ्रेंड वेलकम बैक टूँद नेक्स वीडियो और आज का सुरू मुलक का हिस्टरी का यह वहती वीवाइग गुश्चन है देखते हैं इस वीडियो के मात्यम से कौर्ण से क्वेस्चन है तो चलते हम सुरू करते हैं इससे पहले आपके लाइक ने कि दो यानि मोहन जोद्रो वह सही और से जबात करें तो वह जाए गापका अप्षान संडूंबर देहार की सब्सक्राइब कानल सीयोंए असन्सकी कुस्टन है ऑप सिन चलते घले के के तीशरे के काली श्तित है तो तो यह सही ऑप्सिर या भी यानि राजस्थान इसलस्थान आगर सथाना किषुत कर एक एक क्षे को सब्वतार में निवाशी को निमने रिखत में दुखा का ग्यान नहीं था तो यहां पर आप्सन नमर्सी राइट हो जाएगा चलते एगले कुस्चिन जो कि मौड़ी बंस का सस्थापक कौन था अप्सन आपके पास चंदरगुप्त मौड़ी है गुमार गुपते या फिर असकंद गुपत या फिर असोक तो यहां पर जो जो स्दिकी आपको कॉट्षि कांड गुट्रव यानि मौड़ी वन्स को सब्सक्ता तो मौड़ी अप्सन नमर्स नमर्प पी रैट हो जाएगा उसकी बाद साथ में कुस्ट्व को पिरियो दर्सी कहा जाता है तो यह जो होंगा और यह जो जो आपका आपको आपको तकाहा है तो वह जाएगा हुआता है तो बंगा पुतर कहा आता है आपका सी राइठाक है रेक्षा के दो तो अप्सेन नमबर सी यहां पे 20 में राइट हो जागा चलते एक लिए कुस्चन जो कि दसमा कुस्चन है और कुस्चन के महा भारत की लड़ाई कितने दिन तक चली कि अपसें आप के पाल दिया दस दिन अठार दिन दस महीने या फिर 18 महीने तो सही जो अनसर हो जाएगा वोजया sinners अपसें नमबर ब्यारी एंगा었다 दिन थेया है आप्पर्रों अप्टेजिघ के यहां पीज और मैं कुस्टन है और महावीर का जन में कहा हुए था तो यहां पर औप्सिन चाहर दिया वाँ आपके पास तो पूस हो जाएगा आप का प्सने मअबढ़ सी यानि कुंडल ग्राम कुंडल ग्राम पर यूद्र तो यह बें तो मोरी नहीं होगा मावीर का जो मैं पर आठोंगा यानि बात धर्मएं इस तो आप्सान दिडित संबंदित हैं आप अप्सिन नमबर B यानि बौत धर्मएंं और उसकी वाइस चलते तो टेलेकर कुस्ष्टं जो है तो बात्साना किसने लिखा तो अब्दुर्हमित लाहोडी ने और चलते चोजे कुस्टिन की तरफ जो कि है भारत का अंतिम मुगल सामराथ कौन था तो यह आपको पताई होगा तो अप्सेन नमडर यांपर सी जाने बहादूर साजफर भारत का अंतिम मुगल सामराथ कौन तो बहादूर साजफर और अगला कुस्टिन नहीं पत का प्रफम युद्ध कब हुआ था तो अपसन चाहर दिया आपके पास पंद्रेस सुनों पर सचब्शिश्या फिर पंद्रेस सच्पपा या फिर फंद्रेस सू एक सट्ट तो सही उप्सन हो जाएगा आपका उसन नम कुस्टन हडी रेव Systems के थे सबस्कुई कहा अपको C ед Share और संगम विखको अब चलते हैं एक लिए question जो कि मुत का थार्म है को इस तहरे की विजए नगर की यात्रा पर आने वाला परत्रम्षिya आत्री कौन था तो चार आपके पास दिया हुआ तो इसके जो सही जो अपसिन जाएगा वह जाएगा आपका आपसिन नमबर ए यानि निकोलो कॉंटी निकोलो कॉंटी यह था विज़नेगर के आत्राप पर सबसे पहले तो अपसिन नमबर यहां पर यह राइट हो जाएगा अब चलते है अगले कि सिख मर्योधुदिंग चिस्ति का दरगा कहां है तो इसके जो सही जो साइट होगा वह जाएगा आपका अपसिन नमबर यहानि अज़मेर आपके रैट हो जाएगा अप यहां पर दििकल से हो जाएगा अब चलते हैं और कि कि तलवंडी किस का जन्र अस्थान है अश्वासा को से नकितों है को तक निर्मान की निर्मान किसने शुरू किया तो इसके सही ऐसी बाद करत ऊच्छाएगा आप का कि बीजक मैं किसके उब्देश संग्रित है चार आपके पास है कवीर गुरुनानक चैतन या फिर रामानन तो सही अप्षिन हो जाएगा यानि कभीर अब चलते हैं अगले कुस्टिन के तरफ जो कि हम लोग का तेसमों कुस्टिन है और है किताब और रहला में किसकी यातरा व बटूता अब चलते हैं अगले कुस्टिन जो कि हम लोग का है अल बरूने किसकी साथ भारत आया था चार आपके पास है तो वह सही अप्षिन के बात करत हो जाएगा आपका आपका नंबर बी यानि महमुद गजनवी कौन सा जाएगा आपका नंबर बी यानि महमुद गज जाएगा अब चलते हैं अगले कुस्टिन जो कि हम लोग का हिमायू नामा किस ने लिखा था चार अप्षिन आपके पास गुल बदन बेगम फैजी या फिर अबुल फजल या फिर अब्दूल हमिद लाहोडी तो सही अप्षिन बात करें तो गो जाएगा गुल बदन अगला है संथाल विद्रों के नेता कौन थे तो इसके नेता थे सिद्ध और कन्हूं कौन थे सिद्ध और कन्हूं जो कि आपर अप्षिन नम्बर ए रैठ हो जाएगा अब चलते हैं अगले कुस्टिन जो है अस्थाई बंदवस्त कारणवालिस ने कब लागू किया था अ यहां पर अप्षिन नम्बर सी राइठ हो जागा यानि 793 को कब लाग गया था तो 793 को क्या लागी किया तो अस्थाई बंदवस्त की स्की द्वारा कौन था अब चलते एगले कोस्टिन जो कि हम लोग का फ्रांसिस बुकानें कौन था चार अप्षिन आपके पास या त्र और स्ट्रियों को साथचा सपनी के अप्षिन नमबर सी यानि 875 डखकन आयोग चब नुव्त कि यहां परज़ोंगा है चलते हैं क्यों को सिर्फौशन और कि रानी लक्ष्मी का जयन में कहा हुआ थो सही अप्षिन के बात करें तो बोजाएगा आपका आपका ऑप्षिन बी यानि कासी जो की पड़ता है वारा नसी में तो अप्शन नमबर बी यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा यानि कासी यानि से रुज़ागा अब चलते के लिए कुस्चिन जो कि पीर अली अब चलते एक लिए कुस्चिन जो कि हम लोग का चाहती सो कुस्चिन है और है ठाड़ा संतावन की विद्रों की समय भारत का गवर्णर जेनरल कौन था तो यहां पर चार उप्शन दिया हुआ है आपके पास सही जो बात करें हो जाएगा आपका नमबर बी यानि मह मही 1498 को सेम सेम कुस्चिन है यहां पर मार्श द्यावाँ यहां पर मही तो अप्शन जाद रिखेना मही 1498 राइट हो जाएगा अब चलते एक लिए कोस्चिन जो कि यार चाहती सो कुस्चिन है भारत में रेलवे की सुरुवात कब हुगी आसान सा कुस्चिन है और इसकी स तो सही हो जागा हो जागा करस नंबर वच्चिन है कि एक किस राज़े मैं इस्थित है तो यहां पर ऑफसे हो सकता है लेकिन अगर पूर्य बात करें इसमया कहां पर असल में है तो तो हो जाएक आपका पंजाब में पन्जाब के लिए पदता है छोटे से कजबा से घरा उ मिलता है और यहां पर ओर सामीर थोड़ा से मिलता है तो अगर असलों बात करो तो तक गुजरात अपलोग माल लेकिन असल में रियल में पंजाब में हो जो पर चरित खिरा है नामकिसे तो फ़ोग पंजाब में है और चलते एंगले को स्टेंड जो कि हम लोग का 29-49 या फिर तेरे मैं 1913 जुन 1913 या तेरे जुरा उनेस तो सही अप्षन बात करें तो उप्षन नमबर याने तेरे अप्रेल 1919 या पर रैक एनसर हो जाएगा अगला कोस्चन है चारीसों कुस्चन और कोस्चन कि सायमन कमिसन की निवक्ति कब हुई आपके पास सही आपस करिए तहीं आपको बात करेगा है आपका आपका आपके नमबर डी याने रविंदर नाथ टैगोर किसने आपके रविंदर नाथ टैगोर ने सर्की उपाधी वापस कर दी भीटि सरकार को महत्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे असान सब क्वेस्चन है साइथ आप लोग के लिए तो अप्शन नमबर यहां पे बी यानि गोपाल किरस्ण गोख्री राइट एंसर हो जाएगा अप्शन नमबर बी बेलकुल से होगा अब चलते लिए कोस्चन जो कि हम लोग अगले बात करते हैं जो कि हम लोग का है वस्चन बंगाल विवाजन की घुषना किस वर्स हुवी थी तो सही आपका अप्शन नमबर यहानि 1905 को कब हुई थी तो 1905 को बंगाल विवाजन की घुषना हुई थी यहाद रिखे का अगला कुस्चन है कि केबिनेट मिशन भार कब आया चार अप्शन है तो सही अप्शन के बात करें तो वह जाएगा आपका अप्शन नमबर यहां पर राइड बात करें वह जाएगा उसी यानि 1904 को कब भरता आया था तो उनिश्चु चालेस यानि और सिया पर बिल्कुल राइट हो जाएगा और चलते चालेस पर कुछत ने भारत का वीवाजन की स्य एक परईनाम के चार अप्शन है तो सही अप्शन बात करते हैं आपका आप्शन नमबर डी यानि माउंट बेतन योजना कि सवेजना तो माउंट बेटन योजना यहां पर आपका राइड हो जाएगा अगला कुछ्च्चन इस सब्सक्राइब यह रहा है कि धारत कि सब्सक्राइब के धार्ट समय आपका याँ नहीं या खना फैसलिग यह dong वह नहीं हो द्रश्चन दिन बीड़ी को लागो कि आथा इस लिए भारति समिधान कम लागोई वल्टाइब यह को याँआ पर एक वह आट बेas देख पारोंगे आप पे कि हरप्पा में सवरो परतम किस अस्थल खोज हुंभी तो अब आप में सबसे पहले जो अस्थल खोज थी वह अरपाई थी इसकूर्शन का अणिसर बीघंड से बिदेज पयए क्योंकि पहले जो खोज़ है पावली जिसके कारियन इसको अरपा सब से मिला है यहां पर चार हरप हरपाय अस्थल के नाम दिये हुए तो इस कुस्षण का राटन से हुजाएगा ओप्सन नमबर सी हो जाएगा यानि काली भंगार से मिलाग़ काली भंगार जो की राजिस्तान मस्तीत है थैं सीर क्कुस्सा नम्ब्र fourth छ spark रहान हुआ था वह हुआ था यहां पर राटनेशन लोगा ओप्शन नमबर बी याने तीन सो एक इस इसा पुर्व में इसा पुर्व मततर इस वी से पहले कुछ्छन नमबर देख पर पाशवा की अर्भो ने सिंध्व विजय कप किया अर्भो यह सिंध्व के साथ जो रगा हुआ था तो वह विजय का प्राप्त भी थी तो इस कुस्तिन का राटनेशन नमबर पर सी हो जाएगा यानि सास्तों बारे स्यू में चलिने सुच्छन देख पार होंगे रिग्वेद का काल क्या है तो रिग्वेद काल है वो है एक हजार से साड़ी पंद्रेशन से एक हज नमबर बी चले बढ़ते निस तरफ और कुस्छन नमबर दायन देख पर होंगे गुप्त वनसका सार्व देख सक्ति साली सासक कौन था तो गुप्त वनसका सबसे सक्ति साली सासक था वो था यहां पे वी हो जाएगा यानि जैन दर्म के तेश में तिर्थकर कौन थे तो जैन दर्म के तेश में तिर्थकर जोते वह थे पासर वनात यानि इस कुस्छन ना से सी हो जाएगा क्यों जाएगा सब्ध किस धर्म से है तो हीन यान और महाजान बहुत जालेका उप्सन नंबर सीजे देख पर सिकंदर सिकंदर का भारत पर आकरमन कब हुआ तो सिकंदर का भारत पर आकरमन हुआ था वह वह था था 327 से 325 इसा पूरुम यानि इस कुछन राटनेसर यह हो जाएगा तेरा क्या होगा ऑप्शन नमबर ए चलो कुछन नमबर चौद्वा देख पार होंगे गज ए सिकंद्री की माप क्या थी ऑप्शन अब के सामें दिया हुआ है यानि एक चालिस अंगुल या 33 इंच चालिस और ना पावा या फिर इसको इंच बढ़नेंगे तो 33 इंच तो इसको कुछन अगर देख पार होंगे अकबर काल में करक के रूप में कितना भाग लिया जाता था यानि जो भूमी लगाया था ता उसका कितना भाग अगबर के का वह बढ़ते अगले कुछन ने तरफ और कुछन नमबर सोरवा देख पाहूंगे निमना बैसे कौन सासिक का चौकोर चांदी का होता था आपके सामने सुछन का राटिसर के बात करेंगे तो राटिसर नमबर सी याने जलाली कि जाएगा अप्सन मर्सी जलाली चले कुछन नम उल्ह लोबाब किसकी रचना है तो यहां पर ऑप्सन देख पार होंगे सो अप्सन हो जाएगा राटिसर नमबर यहां पर यह यहां खाफी खांद आपके सतरे का आप्सन नमबर ए चले लगला कुछन अठावा देख पार होंगे पानिपत की दूत्य युद्ध कब हुआ कर चले कर लिए सब्सक्तार इस राटिसर नमबर आपके सब्सक्राइब तो श्युद्ध कर अफ्सक्ति फ्युद्ध कर देख पार होंगे कि सासक के काल मैं भारत अवरत सामने दिया हूआ है सो इस से नमबर सी यहां अच्जुत्य देख आप चले कुछ्छन निम्हें लखित में से कौन फरिस्टा के नाम से परसिद है और गरंत तारी के फरिस्टा लिखी है और सामने दिया हुई है जो इस कुछन का राज़िस्टों के बात करें है तो राज़िस्टों नमबर ए हो जाएगा यानि मुहम्मद कासीम चले कुश्चन नम्बर 22 देख पारोंगे अब्दूर रजा किस देश का यात्री था तो इस कुश्चन का राइटेंसर की बात करेंगे तो राइटेंसर का ओप्शन नम्बर ए यानि रावी गुरू नानक का जन्मत तलवंडी में हुआ था यह किस नदी के किनारे अवस्थि चलिए बड़ते लिए कुश्चन नम्बर 24 देख पारोंगे कि कभी दास जी का संबन्द किस जाती से था का विब दास जी का संबन्द किस जाती से था आपको सामने दिया हुआ है तो बात करेंगे तो राइटेंसर डी हो जाएगा यानि जूला अगला कुश्चन नमबर द पतहपूर्स सिक्री कि अगला कुश्चिन नमेर 26 किताबुल हिंद किस हासा में लिखा गया उपशन अब के सामने दिया हुआ और बेए04 नमषी में आपते की और अधवल कि तया हुआ तुल्द्दका टाह विध्रों कभ हुआ था दक्कन का विद्रो कभ हुआ था तो दक्कन का जो विद्रो हुआ था वो हुआ था अठाड़ सो पच्छत्तर इस विगो यानि इस कुछन का राणने से बी हो जाएगा से अप्शन नमबर बी चलिए कुछन में अठाशन देख पर होंगे रहेत वारी व्यवस्था किसने नवब तन यह जो था अवद क्वापता यानि इस कुछन गाड़न से बी हो जाएगा कहां गाता तो अवद का चलिए कुस्टन नमबर तेसर तीस सुढ़ील देख पार होंगे बैर कपूर चावन में सरो पर्थम कि सिपाही ने विद्रो परानम किस सीपाही ने विद्रो प किने कि ने किया सब्सक्राइब दिया हुआ है। यहां पर यहां पर जितना जिना में सभी अथा-थाथा यहां की दिया हुआ है। बत्ते ह्लिवेवेव वaranवत में देखांगें जंगन्ना कितने वर्ट को पर होती है भारत में नियमित में जनगन्नाथीन वर्ट 10 एक से निसे उस्ट बरके款सिय दो मिन्टो थे लोग अंदोलन कब अब्रारम हुआ था तो इस कुछन का राइब था ओप्सन नंबर सी यानि महात्मा गांदी अफ्रीका से भारत कब लोटे तो महात्मा गांदी अफ्रीका से भारत लोटे वह उते 1915 को यानि इस कुछन गार्नेसर यह हो जाएगा इस कुछन नंबर 199 का प्रिदय महात्त हैं तो हिंदू महासभा की अस्थापना की बात करें तो इसकी अस्थापना हो इती वी हो जाएगा प्रेंपर 1915 कब वह थे लिए तो नश्यूप था भारतिय समीधान को मिनाने मां कितना समय लगा था तो यहां पर राइटेंसर की बात करें तो राइटेंसर को कहां ग्यान प्राप्त हुआ पता होगो आप सब्सक्राइब आपना यह वीडियो को लाइक कर दिजिए निरगवा का अर्थ क्या है इसका पताईब यह और वीडियो को लाइक कर दिए चलिए पनीए रचित है पनीने की होना चाहिए यानि पान सुषब पुर्व है चलू कुस्षे नंबर चब्स दख पराउगे तंबागु का सेवन सरो पर्थम किस मुगल सामराथ ने किया तो तंबागु सेवन जो सरे परत्रम जुकिया था वह क्या था जहां यहीं सोब वह आपकर ने उसी तरह सेम पर किस सक ने प सियख मारदिन चिस्ति की दरगा स्थित है कहा पे स्थित है तो यह जो है अजमेर में स्थित है यानि इस कुस्ण कारणेसर सी हो जाएगा जाएगा चले को से नमबर 18 से देख पा रहा हूंगे यहां पे आलम गीर होगा और शूड़ गया है आलम गीर के नाम से कौन सा मुगल बाद सा जाना जाता है तो आलम गीर के नामसे जानना आता है और यह जिए जिस कुस्ण कारणेसर डी हो जाएगा और यह जिए कौन सा वृधेसी यातरी घोरों का वयापारी था तो यहां पे राएगा यह बॉट दोनों हो जाएगा यह पर निकोलो कौंटी और अफनासी नीकितन तो यहाँ पर हम लोग आशन को कम्प्रेट कर चुके हैं जो कि आपके इस बोड़ प्रेयर एक्जाम के लिए काफी महत्पून होगा अगर आपने वीडियो का अभी तक लाइक ने तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ एक बार जरूर सेर कीजेगा ताकि उसको फाइदा हो जाएगा अगर आपके स्टिम पर किसे दर के वीडियो आले तो आपके लिए काफी हैलफ होगा चल तब तके मिलते हैं अगरे नए वीडियो जब तक लिए जय हिन जय भारत और थैंक्स फोर वाचिंग